हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्लास 11 की जो आपकी बायोलॉजी बुक है उस chapter number 7 structural organisation animals की एनसीईआरटी सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर को हमने लाइन बाय लाइन हमने एनसीईआरटी से जो है अच्छी तरह से रीड कर लिया है, अच्छी तरह से हमने समझ लिया है। सो अगर आपको वीडियो देखनी है इस चैप्टर कोई भी टॉपिक रिलेटेड या फिर हर पूरा चैप्टर, तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं, आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी। या फिर और कोई चैप्टर पढ़ना मैंने आपको वो वीडियोज़ भी डाली हुई है, तो आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन तो जो है अर्थवॉर्म का है, जो हमारा सिलेबस से रिलेटेड है, नीट्स में आते नहीं है क्वेश्चन। उसके बाद भी जो है अर्थवॉर्म का जो अर्थ ये है, उसके बाद है हमारा कॉकरोच का third question. Draw label diagram alimentary canal, ये तो जो है ईजी है, बट ये आपको डायग्राम वैसे ड्रॉ करके देखना नहीं है। इसमें आपको अलग अलग पार्ट्स पता होना चाहिए, जैसे सलाइवरी ग्लैंड्स मैंने आपको बताया था, इसका ऑर्डर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फेरिंग्स से जो है कहाँ पे जाता है, फेरिंग्स से जो है ईसोफेगस में, फिर उसके बाद क्रॉप, गिजार्ड, हिपैटिक सिक्के, मिड गट, मैल्फिजन ट्यूब्यूल्स होके जो है इलियम, कॉलन, रेक्टम, एनस, इस तरह से जो है बाहर निकल जाता है फिकल मैटर। ये जो है पैसेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो है जो है यहाँ पे फेरिंग्स है, फिर उसके बाद फेरिंग्स है, उसके बाद यहाँ पे ईसोफेगस है, फिर उसके बाद जो है क्रॉप है जहाँ पे फूड स्टोर होता है, गिजार्ड है जहाँ पे ग्राइंडिंग के लिए हेल्प होता है, हेल्प करता है गिजार्ड ग्राइंडिंग में, फूड ग्राइंडिंग में, काटने में उसको। और जो है हेपेटिक सीके है, गैस्ट्रिक जूस निकालता है, मिजेंट्रॉन है, माल्फिजन ट्यूब्यूल्स एक्सक्रीशन में हेल्प करती हैं, ईलियम वाला पार्ट, कॉलन, रेक्टम, फिर फाइनली एनस से जो है बाहर हो जाता है। सारे हमने फंक्शन अच्छी तरह से पढ़े थे इनके। ये इसका जो है, ये जो है डायग्राम है। और सलाइवरी ग्लैंड्स हो गई, सलाइवा रिलीज करती हैं, और ये जो एक ही पेयर पाई जाती है आपको दिख रही है, दोनों तरफ जो है सलाइवरी ग्लैंड्स आपको दिखाई दे रही हैं, दोनों तरफ है सलाइवरी ग्लैंड्स, देखिए इस तरफ भी है और इस तरफ भी है। और सलाइवरी देखिए आप देख सकते हैं सलाइवरी रिजर्वियर भी है, रिजर्वियर मैंने आपको बताया था, सलाइवरी रिजर्वियर होती हैं जो कि स्टोर करती हैं सलाइवा को, इस तरह से ज़्यादा सिक्रीशन हो जाती है जब तो ये स्टोर करती हैं सलाइवा को। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा इतना, ये सब हमने पढ़ा था एलिमेंट्री कनाल जो है कॉकरोच में। यहाँ पे डायग्राम के लिए कहा था, बट हमने तो एक तरह से जो है डायग्राम तो हमें बनाना नहीं है, बट हमें पार्ट जो है डिस्कस करने हैं और इसका ऑर्डर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस ऑर्डर से 2020 में, 2021 में ऐसे जो है अभी भी एक दो साल में ही क्वेश्चन आया था इससे, इस ऑर्डर से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी जो है हमारा अर्थवॉर्म से, जो हमें नहीं करना। तो उसके बाद ये देखिए जो है बता दी सेलुलर कॉम्पोनेंट्स ऑफ ब्लड, ये यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया है, बट इसके बारे इसके बारे में हम चैप्टर नंबर कहाँ पे पढ़ेंगे, 18 में पढ़ेंगे अच्छी तरह से डिटेल में इसके बारे में। यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूँ, यहाँ पे लिखा क्वेश्चन पूछा हुआ है तो इसमें कंपोनेंट्स ब्लड में जो है आरबीसीज आते हैं, जिसे हम आरबीसीज आते हैं, जिसे हम एरिथ्रोसाइट्स के नाम से जानते हैं, दूसरा नाम होता है आरबीसीज का एरिथ्रोसाइट्स। ल्यूकोसाइट्स का नाम, ल्यूकोसाइट्स डब्ल्यूबीसीज हो गए, थ्रोम्बोसाइट्स प्लेटलेट्स हो गए, तो नाम याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद ही करना है, इसमें जो समझाने का नहीं है, बट इसके बारे में डिटेल में हमें पढ़ना है यार, अभी थोड़ा देख लेते हैं। This component form 45%, ये जो कंपोनेंट होते हैं 45% जो बनाते हैं, और जो आपका इसके अलावा जो क्या होता है प्लाज्मा होता है, जो कि नियरली 55% होता है ब्लड, ब्लड में प्लाज्मा 55% और 45% ब्लड होता है आपका।
They are they are suspended in remaining fluid portion called plasma. जो है प्लाज्मा में जो है पूरे जो है जो बाकी बाकी का पोर्शन बच गया उसमें जो है जो है फैले हुए रहते हैं, सस्पेंडेड रहते हैं। प्लाज्मा जो है फिफ्टी फाइव परसेंट होता है, लेकिन ये फोर्टी फाइव परसेंट जो है ब्लड होता है, जिसमें भी आगे अलग अलग होते हैं, R B C, W B C जो है प्लेटलेट्स, ये सारी चीज़ें जो है पाई जाती हैं इस तरह से इनमें। मैमेलियन एरिथ्रोसाइट्स are biconcave, जो एरिथ्रोसाइट्स होते हैं, मैमे, जो मैमल्स के जो एरिथ्रोसाइट्स होते हैं, एरिथ्रोसाइट मतलब आरबीसी को बाइकॉनकेव होते हैं, कलर्ड सेल्स होते हैं जिसके जिसके पास जो है न्यूक्लियस नहीं होता। न्यूक्लियस नहीं क्यों नहीं होता? क्योंकि इसमें क्या होता है कि हमें हीमोग्लोबिन जो काफ़ी जो है हमें हीमोग्लोबिन जो है हो ज़्यादा, हीमोग्लोबिन हम ज़्यादा स्पेस जो कि ज़्यादा ऑक्सीजन ऑक्सीजन को जो है बाइंड करे, इसलिए जो है इसमें न्यूक्लियस जो है नहीं पाया जाता। नहीं न्यूक्लियस होता नहीं तो वो ज़्यादा स्पेस जो है घेर लेता है इस जगह पे, इसलिए तो यहाँ पे जो है न्यूक्लियस जो है नहीं पाया जाता, क्योंकि यहाँ पे जो है हीमोग्लोबिन जो है, ताकि हीमोग्लोबिन ज़्यादा स्पेस और हीमोग्लोबिन ज़्यादा हो आरबीसी में, ज़्यादा से ज़्यादा जो है ऑक्सीजन जो है बाइंड करे, अच्छी तरह से बाइंड करे, ज़्यादा हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन हो ऑक्सीजन का, ताकि हमारी बॉडी अच्छी तरह से फंक्शन कर पाए। They help in transporting respiratory gases में जो है हेल्प करते हैं आरबीसीज। ल्यूकोसाइट्स के बने बात करें हम ल्यूकोसाइट्स की या फिर हम कह सकते हैं डब्ल्यू बी सीज की। अब न्यूक्लिएटेड सेल, इनमें न्यूक्लियस पाया जाता है। This can be divided into two, दो टाइप्स में इसको डिवाइड कर सकते हैं। ग्रैनुलोसाइट्स, ग्रैनुलोसाइट्स के भी अलग अलग टाइप्स हैं, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स, बैसोफिल्स। और एक ग्रैनुलोसाइट्स में हम जो है लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स में जो है डिवाइड कर सकते हैं। They help fight against various disease causing germs entering the body. ये क्या करते हैं, अब डब्ल्यू बी सी जो है कोई भी जो है आपकी बॉडी में फाइट जो है, कोई बाहर से जो है जर्म्स आ गए, कोई भी बैक्टीरिया वायरस, उसको जो है लड़ने में उसके खिलाफ जो है लड़ते हैं, उसमें हेल्प करते हैं, हमारी बॉडी को इम्यूनिटी एक तरह से जो है प्रोवाइड करते हैं। थ्रोम्बोसाइट्स की बात करें तो प्लेटलेट्स जिन्हें हम कहते हैं, cell fragments produced from megakaryocytes of the bone. ये आपको पॉइंट जो है समझ आ जाएगा। एक बोन मैंने आप, आप बोन मैरो आप इस तरह से मैंने आपको बोन मैरो जो बताया था, इस चैप्टर में एक वर्ड आया था बोन मैरो इस तरह से, तो बोन मैरो होता है जिसमें क्या होता है, कुछ सेल्स होते हैं जो कि क्या बनाते हैं आगे जो है फ्रैगमेंट्स, इस तरह सेल है तो वो इस तरह से जो पूरा सेल है इस तरह से आगे जो, जो पूरा सेल आपका इस तरह से, तो आगे छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स में इस तरह से जो टूट जाता है, जो कि क्या बना देता है, मेगा कैरियोसाइट्स बना देता है। तो उसी को यहाँ पे कहा है मेगा कैरियोसाइट्स। से ये फ्रैगमेंट्स ही क्या होते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स होते हैं। मेगा कैरियोसाइट से ही क्या बनता है, क्या बनता है हमारे पास, इन सेल के फ्रैगमेंट्स से क्या बनता है हमारे पास, थ्रोम्बोसाइट्स बनते हैं। They play a major role during blood coagulation. Blood coagulation के दौरान जब ब्लड क्लॉटिंग होती है उसके दौरान जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सुना होगा प्लेटलेट्स आपने कि कम हो जाती है तो जो है हमारी प्लेटलेट्स जो है कम हो जाती हैं, इस ये आपने जो है सुना भी होगा, तो उस दौरान जो है हेल्प करते हैं, नहीं तो आपकी ब्लड क्लॉटिंग जो है नहीं हो पाएगी अगर ये प्लेटलेट्स नहीं होंगे तो। अब देखिए कॉन्ड्रोसाइट्स, एक्सॉन, सिलेटेड एपिथेलियम, ये क्या होते हैं, कॉन्ड्रियोसाइट्स क्या होते हैं, सेल्स होते हैं, कार्टिलेज, कार्टिलेजेस के सेल्स होते हैं, और कहाँ जो है they are present in the small cavities within the matrix secreted by them, जो कि मैट्रिक्स सिक्रेट करते हैं उनमें स्मॉल कैविटीज़ में जो है प्रेजेंट होती है, जिन्हें हम लैक्यूने कहते हैं, यहाँ पे लिखा नहीं हुआ है बट हम इन्हें लैक्यूने कहते हैं, हमने चैप्टर में पढ़ा था। एक्सोन हो गया जहाँ से जो है इंफॉर्मेशन जो है कैरी होकर जो है जाती है, इंपल्स, नर्व इंपल्सेस जाती हैं न्यूरॉन बॉडी से, एक्सोन से जो है होकर जाती है, जो कि आगे नर्व्स बनाती है।
सिलेटेड एपिथेलियम, इसमें क्या होता है, इसमें जो कोलमनार भी हो सकता है, क्यूबॉइडल भी हो सकता है, जिसके पास सीलिया होगा फ्री सरफेस पे ऊपर की तरफ सीलिया प्रेजेंट होगा, और जो है अंदर की तरफ जो है पाया जाता है कि इसमें ओविडक्ट में और ब्रोंकियोल्स में। और ये क्या करते हैं, मूवमेंट, एग के जो है मूवमेंट में हेल्प करते हैं, जो कि ओवरी से जो भी ओवर निकलता है, फिर एग कह सकते हैं वो निकलता है, तो वो ओविडक्ट में जो है वहाँ पे जो है क्या लगा होता है, मैंने आपको डायग्राम से समझाया भी था ये वहाँ पे। तो इस तरह से जो है यहाँ पे जो है सीलिएट सीलिया जो है यहाँ पे लगे होते हैं, इस तरह से यहाँ पे सी यहाँ से ओविड ओविडक्ट से जो है होते हुए जाएगा, यहाँ पे ओवरी हो गई, इससे जो है ओवा निकला, तो इस तरह से ये जो है इस तरह से इसको अंदर भेज देगा मूवमेंट से। और ब्रोंकियोल्स में जो है म्यूकस जो है स्पेसिफिक डायरेक्शन में जो है वो भी मूव करेगा, इसी तरह से ब्रोंकियोल्स में होता है। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। इसमें हम मेनली जो चैप्टर हम पढ़ रहे, पढ़ा हमने ये वाला चैप्टर में मेनली आपको टिश्यूज़ याद रखने हैं, थोड़ा बहुत उसमें फंक्शन बताए हैं वो आपको याद रखने हैं। जो ये टर्म्स है इसमें अलग अलग टर्म्स है, ओविडक्ट, ब्रोंकियोल्स और अलग अलग ये एक्सोन हो गया, ये सारी चीज़ें हम कार्टिलेज हो गई, बोन हो गई, बोन मैरो हो गई या W B C, R B C, ये सारी चीज़ें हम जो है ह्यूमन फिजियोलॉजी में डिटेल में हम पढ़ेंगे, पूरा डिटेल में जो है ह्यूमन फिजियोलॉजी में दिया हुआ है, पूरे पूरे चैप्टर दिए हुए आपके इनके बारे में अच्छी तरह पूरे चैप्टर में डिटेल में है, तो उसमें आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। बट यहाँ पे आपको जो है एग्जाम्पल याद रख-, रखना है कि कौन सा टिश्यू कौन सी जगह पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और थोड़ा बहुत जो फंक्शन दिया आपको, जो फंक्शन दिया गया वो भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पूछा है describe various epithelial tissue with label diagram. तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले सिंपल टिश्यू हो गया। सिंपल टिश्यू में क्या होता है, सिंपल जो है सिंगल लेयर ऑफ सेल से जो है बने होते हैं, सिंपल जो है एपिथेलियम हो गया। सिंपल एपिथेलियम में क्या, सिंपल एपिथेलियम में क्या क्या होता है, स्क्वैमस होता है जो कि क्या डिफ्यूजन में जो है हेल्प करता है। कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, ब्लड वेसल्स की वॉल पे और लाइनिंग ऑफ the villi, alveoli पे यहाँ पे पाया जाता है। तो इनके एग्जाम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नीट में आए भी हुए हैं। ये नीट में जो है ज़्यादा आए हुए हैं क्या, यही आते हैं ज़्यादातर घुमा फिरा के, इनके एग्जाम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद सिंपल क्यूबॉइडल हो गया। क्यूबॉइडल ये भी जो है क्वेश्चन अभी अभी आया हुआ ट्वेंटी ट्वेंटी में ही आया था, I think ये वाला क्वेश्चन भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी ट्वेंटी में ऐसे ये जो आया हुआ पीसीटी में जो है ये पाया जाता है। सिंपल क्यूबॉइडल जो है पीसीटी कौन सा जो है एपिथेलियम होता है पीसीटी में, सिंपल क्यूबॉइडल, ये भी इंपॉर्टेंट है काफ़ी। ये अलग अलग इनके एग्जाम्पल्स हो गए। इनके फंक्शन ऑफ सिक्रीशन एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, सिंपल कॉलमनार स्टमक में, इंटेस्टाइन में, यहाँ पे जो है इनकी लाइनिंग पे पाया जाता है। फिर उसके बाद सिलिएटेड हो गया, जिसपे सीलिया लगा होता है, आगे मॉडिफिकेशन हो जाती हैं इनकी, इसकी कॉलमनार की, सिलिएटेड लगा, सीलिया लगा होता है। एग्स हो गया, जैसे हमने वो ऊपर जो है एग्जाम्पल जो है डिस्कस किया, फिर ओविडक्ट में जो होता है सीलिया लगा होता है। ग्लैंडुलर एपिथेलियम हो गए, ग्लैंडुलर जो कि more than one type of cells से जो है बने होते हैं। इसमें क्या होता है, कॉलमनार और क्यूबॉइडल सेल्स की जो है एक तरह से ये क्या होते हैं, सिक्रीशन होते हैं एक तरह से जो है आगे कॉलमनार क्यूबॉइडल सेल्स जो आगे मॉडिफाई हो जाते हैं। ये भी अलग अलग होते हैं। यूनिसेलुलर ग्लैंड्स होती हैं, आगे अलग अलग सिक्रीशन से निकालती हैं। यूनिसेलुलर ग्लैंड्स भी होती हैं इसमें, मल्टी सेलुलर भी होती हैं। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। ये तो हमने चैप्टर में अच्छे से पढ़ा था। उसके बाद यहाँ पे हमने एक्सोक्राइन एंडोक्राइन की बात की थी, जो कि डक्ट के थ्रू करते हैं, एंडोक्राइन डक्ट के थ्रू नहीं करते, जो डक्टलेस होते हैं एक्सोक्राइन कहते हैं हम उन्हें।
जो कि एंजाइम्स अलग अलग रिलीज करते हैं। ये इनका सिंपल स्क्वैमस का हो गया क्यूबॉइडल, कॉलमनार जो है, कॉलमनार जिसके पास जो है सीलिया हो गया, डायग्राम हो गया, कंपाउंड हो गया जिसमें more than one type of cells बने होते हैं। इसमें अलग अलग हमने जो है आगे कई सारे डिफरेंस जो हमने अलग अलग टाइप्स के हमने किए थे, कॉलमनार अलग अलग टाइप्स के होते हैं, ये सब हमने जो है किया था, ये मैंने आपको बताया भी था। इसमें जैसे मैंने आपको बताया था नॉन स्ट्रेचेबल स्ट्रेचेबल होता है, फिर नॉन स्ट्रेचेबल भी आगे स्ट्रेटिफाइड होता है, स्ट्रेचेबल में ट्रांजिशनल जो कि यूरिनरी ब्लैडर में पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ट्रांजिशनल एपिथेलियम यूरिनरी ब्लैडर में पाया जाता है। फिर उसके बाद स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम की बात करें तो हम जो स्ट्रेटिफाइड जो है स्क्वैमस, क्यूबॉइडल इस तरह से पाया जाता है, कॉलमनार, ये अलग अलग इसके टाइप्स होते हैं। उसमें भी स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस में केराटिनाइज्ड, नॉन केराटिनाइज्ड, ये इस तरह से एग्जाम्पल यहाँ पे यहाँ पे डायरेक्टली दिए हुए हैं कंपाउंड एपिथेलियम के, तो ये सब हमने पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, इनमें डिफरेंस पूछा हुआ है, सिंपल और कंपाउंड में क्या डिफरेंस होता है। ये एक ही लेयर के बना होता है सिंपल वाला, और ये मोर देन वन लेयर बना होता है। इसका फंक्शन क्या होता है सिंपल का, मेनली एब्जॉर्प्शन सिक्रीशन, और इसका क्या, इसका क्या होता है एब्जॉर्प्शन जो सिक्रीशन भी होता है, बट इसका मेनली जो कि क्या होता है फंक्शन जो है क्या होता है मेनली इसका प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। इसका ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन की लाइनिंग पे हो गया, और ये कहाँ पे फेरिंग्स और बक्कल कैविटी की लाइनिंग पे हो गया। तो ये हमने डिफरेंस जो है अच्छी तरह से पढ़ा भी था। उसके बाद कार्डियक स्ट्राइटेड कौन से हो गए, ये इनवॉलेंट्री होते हैं फंक्शन कार्डियक, और ये वॉलेंट्री होते हैं स्ट्राइटेड जो है मसल्स आपकी, या स्ट्राइटेड मसल्स जो आपकी जो ये होती है वॉलेंट्री। इन्हें हम स्मूथ जो है स्मूथ मसल्स, स्ट्राइटेड मसल्स को हम स्केलेटल मसल्स भी कह सकते हैं। इनमें जो है मल्टी सेल मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं, कई सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं, ब्रांच होते हैं। ये भी मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं लेकिन अनब्रांच्ड होते हैं, ये हमने पढ़ा था। ये सिर्फ हार्ट में पाए जाते हैं कार्डियक मसल्स, लेकिन स्ट्राइटेड जो है कहाँ कहाँ पे पाए जाएंगे, ट्राइसेप्स, बाइसेप्स और लिम्स में इनमें पाई जाती है striated muscles. So I hope आपको क्लियर हुआ होगा। ये हमने चैप्टर में ये डिफरेंस हमारे सारे डिफरेंस की फॉर्म में नहीं पढ़ा हमने, बट एक तरह से सारे पॉइंट्स आ गए थे हमारे चैप्टर में, तभी तो क्वेश्चन हम जो है कर पा रहे हैं अभी, तो I hope आप कर पा रहे होंगे। उसके बाद डेंस रेगुलर इरेगुलर, उसमें जो है क्या होता है, रेगुलर में रेगुलर वे में पाए जाते हैं जो आपके अलग अलग जो है फाइबर्स हो गए, और ये जो है पैरेलली जो रन करते हैं, इनमें इरेगुलरली जो है जो है होते हैं ये इरेगुलर में। ये कहाँ पे आ जाता है, टेंडन लिगामेंट में, और इरेगुलर में स्किन में। उसके बाद एडिपोज और ब्लड टिश्यू में क्या है डिफरेंस, एडिपोज में क्या होते हैं, अलग अलग फाइब्रोब्लास्ट होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं, ये अलग अलग टाइप एडिपोसाइट्स होते हैं, ये साइजेस अलग अलग पाई जाती हैं। इनमें क्या होता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स होते हैं इनमें। और ये इसमें क्या, ये क्या करते हैं, स्टोरेज का काम करते हैं, फैट के स्टोरेज का, मेटाबॉलिज्म का, सिंथेसिस का, एडिपोज वाले। और ये जो है स्किन के नीचे प्रेजेंट होते हैं। और ये किसमें हेल्प करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड में, वेस्ट में, गैसेज में, हार्मोन्स में। और ये कहाँ पाए जाते हैं, ब्लड वेसल्स में पाए जाते हैं, ब्लड टिश्यू। सिंपल के सिंपल और कंपाउंड ग्लैंड्स की बात करें तो ये इनके पास जो आइसोलेटेड ग्लैंड्स होते हैं, ये क्लस्टर ऑफ सिक्रेटरी सेल्स होते हैं, क्लस्टर होते हैं इनके पास सेल्स के क्लस्टर। यूनिसेलुलर ये मल्टी सेलुलर होते हैं। इनके पास इस एग्जांपल क्या क्या होते हैं, गॉबलेट सेल्स हो गए जैसे एलिमेंट्री कनाल के, ये वाला चैप्टर हमने पढ़ भी रखा है, गॉबलेट सेल्स होते हैं एलिमेंट्री कनाल के, डाइजेशन वाले चैप्टर में मैंने पढ़ा था। और इसमें क्या होता है, सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं कंपाउंड वाले में।
सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। इसमें ओड वन मार्क करना मतलब कि कौन सा जो है इन, इनका जो है इनसे बिल्कुल अलग है। इसमें कौन, इसमें कौन सा, कौन सा हो गया आपके पास, न्यूरॉन हो गया इसमें ए वाले पार्ट में। बी वाले पार्ट में आपके पास जो है कौन सा हो गया, आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट तो एक ही हो गए, बट कार्टिलेज जो है अलग हो गया, इसमें ओड वन हो गया। एक्सोक्राइन एंडोक्राइन और सलाइवरी ग्लैंड जो है एक ही हो गए, लेकिन लिगामेंट इसमें अलग हो गया। प्रोटोनिमा मीजोथोरैक्स मेटाथोरैक्स जो है एक ही हो गए, जो आप ये, ये नहीं, जो आपके मीजोथोरैक्स मेटाथोरैक्स कॉक्सा एक ही हो गया, बट प्रोटोनिमा अलग हो गया आपका, ये अलग होता है प्रोटोनिमा, जो चैप्टर नंबर थर्ड में हमने पढ़ा था, मॉस का लाइफ, लाइफ साइकिल में होता है ये। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। ये हमें जो मैच करना है, इसमें मैच जो आप देख सकते हैं, इसमें कंपाउंड एपिथेलियम स्किन में, कंपाउंड आई मोज़ेक विजन जो कॉकरोच में पाई जाती है, इन अर्थवॉर्म हमें करना नहीं है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम कॉकरोच में होता है, ये अर्थवॉर्म का भी नहीं करना है, टिप, टिप्लोसोल ये अर्थवॉर्म में होता है लेकिन हमें करना नहीं है। और ओस्टियोसाइट्स होते हैं बोन में, जेनिटेलिया फैलोमियर ये जो है अर्थवॉर्म में पाया जाता है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में फैलोमियर जो है होता है, जो कि स्टिकी सब्सटेंस जो है प्रोड्यूस करता है, जो कि आपस में चिपका देता है स्पर्म्स को, जिसे हम मेटाफोर्स मेटाफोर्स कहते हैं। ये हमने पढ़ा था वेंट्रल फैलोमियर। उसके बाद ये अर्थवॉर्म का है, हमें पढ़ना नहीं है, फ्रॉग का भी नहीं हमें जो है पढ़ना है। उसके बाद ये फंक्शन देख सकते हैं आप, इसमें सिर्फ हमें जो माल्फिजन ट्यूब्यूल्स का फंक्शन हमें पता होना चाहिए। एक्सक्रीटरी जो ऑर्गन्स होते हैं कॉकरोचेस में, बट यूरेटर हो गए फ्रॉग में, हमें पढ़ना नहीं, ना ही अर्थवॉर्म पढ़ना। ये सब हमने अच्छे तरह से पढ़ लिया। ये सब हमने सारी चीज़ें चैप्टर में पढ़ी थी हमने अच्छे तरह से। माल्फिजन ट्यूब्यूल्स एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं फ्रॉग में एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं। उनके अलावा भी हमने अलग अलग चीज़ें भी पढ़ी थी और अर्थवॉर्म में, अर्थवॉर्म नहीं, हमने कॉकरोच में पढ़ी थी एक्सक्रीशन के लिए अलग अलग चीज़ें। यूरिकोज ग्लैंड होती है जो कि मेल में पाई जाती हैं। नेफ्रोसाइट्स होते हैं, ये क्या करता है, हीमोलिम्फ को बैलेंस करता है, यूरिक एसिड को स्टोर करता है। ये सब चीज़ें हमने पढ़ी थी। सो आई आपको एक क्लियर हुआ होगा। फैट बॉडी पढ़ी थी जिनको हम यूरेट सेल्स भी कहते हैं। ग्लैंडुलर सिलिएटेड सेल्स होते हैं। उसके अलावा जो है मैल्फिजन ट्यूब्यूल्स के अलावा जो क्या करते हैं, वेस्ट को सिक्रेट करते हैं और या फिर यूरिक एसिड हम कह सकते हैं। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। और सिलिएटेड जो है पुश करती है वेस्ट को इलियम में, सिलिएटेड सेल्स। तो ये हमने अच्छे तरह से फंक्शन करे थे डिटेल में हमने चैप्टर नंबर जो है इसी चैप्टर में हमने जो अच्छी तरह से बीच में जो है कॉकरोच वाले पार्ट में हमने डिटेल में पढ़े थे। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो इस चैप्टर को अच्छे तरह से रिवाइज करते रहिएगा। काफ़ी जैसे जो है दो क्वेश्चन तो मैक्सिमम जो है नौ दो से तीन क्वेश्चन हर साल नीट में आते ही आते हैं। दो क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं। कॉकरोच वाले पार्ट से ज़्यादातर होता है चांसेस कि कॉकरोच वाले से एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन जो है टिश्यू वाले से, टिश्यू वाले से तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये कॉकरोच, ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो इसको ज़रूर कीजिएगा। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में आगे हम आगे हम चैप्टर नंबर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर सेवनटीन। हमने पिछली बार जो है इस चैप्टर से पहले हमने जो अलग चैप्टर नंबर एट भी कर लिया, टेन भी कर लिया, उससे पहले मैंने आपको सिक्सटीन कराया था, आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी स्टार्ट कराई थी, सिक्सटीन हमने कर लिया था, फिर हमने एट टेन किया, फिर हम इस सेवन पे आ गए क्योंकि ये चैप्टर इंपॉर्टेंट थे आगे पढ़ने से पहले। मैंने आपको सिक्सटीन के बाद ही ये चैप्टर कराए, तो उसके बाद हम जो चैप्टर नंबर सेवनटीन से आगे स्टार्ट करेंगे, सेवनटीन एटीन फिर पढ़ेंगे आगे, नाइनटीन पढ़ेंगे। सो अगर thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।